ओके गुड इविडिंग तो अल उफ यू देखो भी क्वेशन में क्या लिखा हुआ है अश्यल इस फायद फॉम आ कैनन विट अ विलॉस्टी वी एड अन अंगल थीटा विद अ होरॉन्टर डिरेक्शन ठीक है एड दी हाइस पॉइंट अफ इस पाथ इस फायदे और इस फायद फ seperately अब क्या हो रहा है कि अपन इस कैनन को थीटा डिगरी पर फेग और वी स्पीड पर क्सेशन होरे इस पॉइंट पहूंट है कि या अब रहा है अब क्या बोला है औरो यह या नो बराबर हिस्सों में फुड जा रहा है अब क्या बोला है, दो बराबर हिस्सों में से एक हिस्सा अपने पात को retrace किया, इसका मतलब क्या हुआ, कि पहले जो cannon है वो ऐसे गया, ठीक है, अब यहाँ पर यह फूट गया, उसके बाद क्या हुआ, फूटने के बाद एक काम करता हूँ, मैं इसको मिटा देता हूँ, और दो छोटे हिस्से बना जेता हूँ, दो हिस्सों में फूटिया है यह, अलग-अलग कलर से बना जेता हूँ, मानलों यह छोटा हिस्सा पिंक वाला और यह दूसरा वाला हिस्सा ब्लू वाला, दोनों बराबर मास्के ध्यान रखना है, हुआ यह जो पिंक वाला हिस्सा है न वह ऐसे पीछे वापिस आ गया वापिस आ गया मतलब अपने जहाँ से start किया था महां पर आ गया अब समझो क्या हो रहा हैं ऐसा काँ हो सकता है पहली बात तो, फूटने से जस्ट पहले, भाई अगर मैं Canon की स्टार्टिंग में velocity देखो तो V है, उसका ये वाला जो component आएगा, X component, वो क्या आएगा, V cos theta, और जो Y component आएगा, ये, वो क्या आएगा, V sin theta, ठिक, अब मैं को पता है कि X direction में तो velocity change होती नहीं है, तो फूटने से जस्ट पहले, ये जो combined cannon था, combined shell था, उसकी velocity यहाँ पर क्या रही होगी, V cos theta रही होगी, highest point पर horizontal direction, है न, initial वाली जो X velocity है, उसके बराबर, अब, फूटने के बाद क्या हुआ होगा, सोचो, अगर उसको अपने path को, छोटे वाले हिस्से को, अगर retrace करना है, अपने path को, तो उसकी velocity exactly उतनी ही होनी चाहिए, जितने की फूटने से पहले थी, अब बात को समझो, अब छोटे mass और बड़े mass में confused नहीं होना है, बले ही, इस pink वाले का mass, original वाले shell से आधा है, पर उसे कोई फरक नहीं पड़ता, ऐसे समझो, अगर मैं एक बड़ा पत्थर फेकूं, V velocity से, और अगर मैं एक छोटा पत्थर फेकूं, V velocity से, तो क्या इनके range में या time of flight में कोई फरक पड़ता है, नहीं, कोई फरक नहीं पड़ता, तो बड़ा वाला cannon, अगर V speed से, V cos theta speed से, अगर बीना फुटे जाता, तो कैसे जाता, ऐसे जाता की नहीं, ठीक है, और अगर बड़ा वाला cannon, उल्टा जा रहा होता, ऐसे जाता, तो क्या होता, वो ऐसे जाता, क्योंकि projectile motion में starting से लेकर top का पात होता है, और top से लेकर जो end point होता है, वो बिलकुल symmetrical होता है, यानि कि ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा, बिलकुल symmetrical होता है, तो इस पूरी discussion से अपन लोग ये समझ गए, कि फूटने के just बाद ये जो pink वाला हिस्सा है, वो V cos theta से जाए तब ही जाके वो अपने path को retrace कर सकता है, ठीक है, अब सोचो, अब ये जो, अब तो ये black हो गया वैसे pink वाला, कोई बात नहीं, अब ये जो blue वाला है हिस्सा, उसकी velocity क्या होएगी, just after the फूटना, क्या लिखा हो है लेको, the speed of the other piece immediately after the explosion, फूटने के just बाद जो other वाला हिस्स अब मैं को एक और चीज़ क्या पता है आपर, कि just before and just after the explosion, momentum will be conserved, इसका मतलब क्या हुआ, initial momentum बराबर final momentum, है न, initial momentum मैं काम करता हूँ, ये जो original वाला है, इसका मास को 2m मान लेता हूँ, और इन दोनों छोटे टुकडों का मास को मैं mm मान लेता हूँ, तो p initial कितना हो जाएग just before the explosion, combined मास कैसे जा रहा था, वी कॉस थीटा है, है न, और just बाद, ये जो कारावला पार्टिकल है, वो कितनी स्पीड से जा रहा है, वी कॉस थीटा, मास कितना है m, तो इसका momentum कितना होगे, m, वी कॉस थीटा, with a minus sign, minus क्यों, क्योंकि वो negative x direction में जा रहा है, i cap लगाने की कोई जरूत नहीं है, क्योंकि हम लो, यह लगा लो चलो, यहाँ पर i cap लिख लो, यहाँ पर भी i cap लिख लो, ठीक, प्लस, ये जो blue वाला पार्टिकल है, उसकी velocity, उसकी speed क्या है, v dash है, तो momentum क्या होगे, m, v dash, और direction हो गई, v plus i cap, ये m तो कड़ गया, ठीक, अब यह देखो, ये minus v cos theta, इसके सांद जाके जुड़ जाएगा, ठीक है न, और दो तीन, दो और एक तीन मन जाएगा, तो 3 v cos theta is equal to क्या आ गया, v dash, i cap, i cap तो कटी जाएगा, है न, तो v dash, यहने कि speed of the particle, just after the explosion, is 3 v cos theta, तो a is the answer, है न, अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा जाधे explain कर दिया हूँ, in the sense, मतलब momentum conservation के पहले वाली जो बात थी होसता है, कुछ लोगों को obvious लगे, पर होसता है कि कुछ लोगों को obvious न भी लगे, है न कई लोग confused हो जाते हैं, छोटा particle और बड़ा particle में same velocity वाली बात पर, नहीं होना है अपने को confused, ठीक है न, इतना समझ लो, अगर एक particle ऐसे v speed से fake आ गया, और अगर ऐसे v speed से fake आ गया, एक particle, तो ऐसा और ऐसा path होगा, दोनों का बिलकुल symmetrical होगा, irrespective of the masses of the two particles, ठीक है न, चलो था तुम कहानी, बहुत बहुत धन्यवाद